हेलो इस्टूडेंट्स पिछली वीडियो में मैंने आपको एक बोध कथा काच की बरनी और दोकप चाय के विशह में पढ़ाया था और समझाया था आज की वीडियो में मैं आपको उसी पार्ट से संबन देती आनि काच की बरनी और दोकप चाय जो पार्ट में ध्याकरण का भाग है उसमें मैं आपको प्रेनार्थक क्रिया के विशह में पढ़ाऊंगी वस समझाऊंगी बच्चों इस चित्र को ध्यान से देखिए देखिए इसमें क्या-क्या लिखा है जो शब्द लिखे हैं उनको ध्यान से देखो और समझने का प्रियाश करो नहाना, चलना, हसना, जाना, उठना, खाना, बोलना, रोना ये सब क्या हैं बच्चों ये सब क्रिया हैं तो आप लोग क्रिया के विशह में जानते हो आज मैं आपको प्रेनार्थक्रिया के विशह में पढ़ाऊंगी बस समझाऊंगी कि प्रेनार्थक्रिया किसे कहते हैं इसकी क्या पहचान होती है और ये कितने प्रकार की होती है तो बच्चों वीडियो को ध्यान से देखना और समझना कि प्रेनार्थक्रिया किसे कहते है किरिया प्रेदNewarta किरिया। तो इसकी परिवाशा इस प्रकार से होगी कि जिस क्रिया को करता स्वयम ना करके दूसरों को करने के लिए प्रेरित करता है उसे हम प्रेणार्था क्रिया कहते हैं अर्थात करता स्वयम कारना करके किसी से कार्य करवाता है अर्थात किसी दूसरे को कार्य करने की प्रेन न देता है उसे हम कहते हैं प्रेनार्था किरिया जैसे कि माताजी नौकर से सामान उठवाती है मौहन बहन से कपड़े दुलवाता है तो बच्छों आपने देखा इन वाक्यों में करता स्वयम कारें ना करके किसी दूसरे से कारें को करवा रहा है पहले वाक्य में हम देखते हैं माताजी नौकर से सामान उठवा दिया अर्थात इस वाक्य में भी मौहन अपने कपड़े स्वयमना दो करके बहन से कपड़े दुलवा रहा है अधे ये कैसी क्रियाए है प्रेणार्थक क्रिया उटवाती है दुलवाता है ये सबी क्रियाए कहला है कि प्रेणार्थक क्रिया तो इस परकार से हमने जाना कि जिस क्रिया को करता स्वयम ना करके दूसरों को करते के लिए प्रेणित करता है या किसी दूसरे को कारे करने की प्रेणना देता है उसे हम कहते हैं प्रेणनार्थक क्रिया प्रेणनार्थक क्रिया के भेद प्रेणनार्थक क्रिया के दो वेद होते हैं पैला वेद होता है प्रथम प्रेणनार्थक और दूसरा वेद होता है जितिये प्रेणनार्थक प्रथम प्रेणार्थक क्रिया वह क्रिया होती है जिन क्रियाओं में करता स्वयम कार्य करके दूसरों को कार्य करने की प्रेणा देता है उन्हें हम कहते हैं प्रथम प्रेणार्थक क्रिया जितिये प्रेणनार्थक क्रिया वे क्रिया होती है जिन क्रियाओं में करता स्वयम संबलित ना हो करके यानि स्वयम उस कार्य को ना करके दूसरों को कार्य करने की प्रेणना देता है यानि दूसरों से कार्य को करवाता है उन्हें हम कहती है जितिये प्रेणनार्थक क्रिया करने की प्रेणना देता है उसे हम कहते हैं दुटिय प्रेणार्थक क्रिया तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे प्रथम प्रेणार्थक क्रिया के विश्य में प्रथम प्रेणार्थक क्रिया को हम प्रतक्ष प्रेणार्थक क्रिया भी कहते हैं तो जैसा कि मैंने अभी आपको पत कि जिन क्रियाओं में करता स्वयम कार्य करके दूसरों को कार्य करने की प्रेढ़ना देता है उन्हें हम प्रथम प्रेढ़नार्था क्रिया कहते हैं कैसे कि मां बच्चे को अनार खिलाती है तो बच्चों आप देखोगे कि इस वाक्य में मां स्वयम कार्य करके बच्चे को कार्य करने की प्रेणा दे रही है अर्थात इस वाक्य में मां स्वयम खिलाने का कार्य करके बच्चे को खाने के लिए प्रेरित कर रही है अधा ये कैसी किरिया होई प्रथम प्रेड़नार्थक किरिया क्योंकि इस किरिया में करता स्वयम कार्य करके दूसरे को कार्य करने की प्रेड़ना दे रहा है अधा ये कैसी है प्रथम प्रेड़नार्थक क क्रिया के साथ हम आना प्रत्य अगर जोड़ देते हैं तो इस क्रिया का निर्माण किया जाता है अर्थात इस क्रिया के साथ आना प्रत्य जोड़ दिया जाता है इसका आर्थ यह है कि प्रतम प्रिणार्थक क्रिया का निर्माण आना प्रत्य जोड़ करके किया जाता है जैस उसके अंद में आना प्रत्य जोड़ करके शब्द बना पढ़ाना और पढ़ाना क्या हो गया प्रथम प्रेणार्था किरिया चल प्लस आना पराबर चलाना चल मूल दातू है या मूल किरिया है उसके अंद में हमने आना प्रत्य लगा करके चलाना शब्द का दिर्मान किया चलाना क्या है एक प्रथम प्रेणार्तक क्रिया है वही एक और धरन लेते हैं कट प्लस आना बराबर कठाना अर्था कट क्या है एक भूल क्रिया है भूल दातु है इसके अंद में आना प्रत्य जोड़ करके हमने शब्द का अंदर्मान किया कठाना तो इस प्रकार से कठाना क्या हो गई प्रथम प्रेणार्थक क्रिया तो बच्चों इस प्रकार से हमने जाना कि प्रथम प्रेणार्थक क्रिया क्या होती है जिन क्रियाओं में करता स्वयम कार्य करके दूसरे को कार्य करने की प्रेणा देता है उन्हें हम प्रथम प्रेणार्थक क्रिया कहते हैं और प्रत्म प्रेणार्थक क्रिया का निर्माण करते हैं जैसे कि हमें नीचे इन मूल क्रियाओं में आना प्रत्य जोड़ करके प्रत्म प्रेणार्थक क्रियाओं का निर्माण किया था अब हम पढ़ेंगे दुत्य प्रेणार्थक क्रिया दुत्य प्रेणार्थक क्रिया को हम आप्रतक्ष प्रेणार्थक क्रिया भी कहते हैं तो दुत्य प्रेणार्थक क्रिया वहप क्रिया होती है जिन क्रियाओं में करता स्वयम सम्लित ना हो करके दूसरों को कार्य करने की प्रेणना देता है उन्हें हम कहते हैं दुत्विय प्रेणार्थक क्रिया अर्था जिन क्रियाओं के अंतगरत करता स्वयम कार्य ना करके दूसरों को कार्य करने की प्रेणना देता है उन्हें हम द से बाल कटवाता है तो बच्छों आपने देखा पहले बागय में नोकर स्वय्बपत्र ना लिखकर के माली से पत्र लिखवा रहा है तो आधां इस बाख्य में वहेश आई और रहा है water इस जाल के में प्रक्रय में अपने बाल ना काट करके ज송र मैं को較 नाई करिया है जित्विय प्रेणार्था क्रिया क्योंकि जिन क्रियाओं में करता स्वयम संपलित ना हो करके अर्था जिन क्रियाओं को करता स्वयम ना करके दूसरों को करते की प्रेणा देता है या दूसरों से उस कार्य को करवाता है तो उन्हें हम कहते हैं दुत्य प्रिनार्था क्रिया तो इस वाक्य में लिखवाता है तथा कटवाता है ये क्रिया क्या कहलाएंगी दुत्य प्रिनार्था क्रिया तथा दुत्य प्रिनार्था क्रिया को हम आप प्रतक्ष प्रिनार्था क्रिया भी कहते हैं तदा दुत्य प्रिणार्थक क्रिया में धातु शब्दों के अंद में वाना प्रत्य लगा करके दुत्य प्रिणार्थक क्रिया के शब्दों का निर्मान किया जाता है अर्थार धातू शब्द के अंद में हम वाना प्रत्य लगा करके दुद्रिये प्रेणार्थक्रिया के शब्दों का निर्मान कर सकते हैं और जब की प्रथम प्रेणार्थक्रिया में क्या किया था हमने प्रथम प्रेणार्थक्रिया के अंतरगद हमने धातू शब्दों के अंद में आना प्रत्य लगाये था और दित्य प्रेणार्थक्रिया में हम वाना प्रत्य लगाएंगे तो इस बात को हमें ध्यान लगना है जैसे की चल प्लस वाना बराबर चल वाना चल क्या है एक मूल धातू है इसके अंद में हमने वाना प्रत्य लगा करके शब्द का अंदिर्मान क्या चल वाना तो ये क्या होगी दित्य प्रेणार्थ किरिया परोधारण लेते हैं कट प्लस वाना कट क्या है कट एक मूल धातू है इसके अंद में हमने वाना प्रत्य लगा करके शब्द का निर्मान किया कट वाना तो इस प्रकार से यह बन गई दित्रिय प्रेणार्थ किरिया लिक प्लस वाना लिक एक मूल धातू है यह मूल किरिया है इसके अंद में वाना प्रत्य लगा करके शब्द का निर्माण क्या लिख वाना तो इस प्रकार से हमने देखा कि दित्य प्रेणार्था क्रियाओं को निर्माण मूल धातु के अंद में वाना प्रत्य लगाने से बनता है जबकि प्रतम प्रत्व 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 प् नहीं क्यलाती है प्रतक्ष प्रेढव प्रेढ़नार्थक खिरिया जब के शुर honey अन्तगत कर्दत स्वयं संबलित ना होकरकर के दूसरों को कार्य करने की प्रेढ़ना देता है तो उन्हां कहते हैं यह प्रतक्ष प्रेढ़नारथक खिरिया इसके लिए एक नोट लिखाए मैंने कि सभी प्रेणार्था क्रिया सकर्मक होती है तो ये बात हमें ध्यान लगनी है कि सारी प्रेणार्था क्रिया कैसी होती है सकर्मक होती है अर्थाथ उनका एक कर्म होता है अब हम पढ़ेंगे साधरन किरिया और प्रेनार्था किरियां में अंदर जैसे की बच्चा दूद पीता है ये क्या हो गई? एक साधरन किरिया हो गई मा बच्चे को दूद पिलाती है ये हो गई प्रथम प्रेनार्था किरिया माननी, दूसरे बच्चे को दूद पिलवाती है, यह हो गई दिद्ये प्रेनारथा किरिया तो इस प्रकार से हमने देखा कि पहले वाक्य में बच्चा दूद पीता है अर्थार इस वाक्य में मूल रूंप से दूद पिने का जो काम है वो बच्चा स्वय में करता है, अर्थात कोई दूसरा उसे पीने के लिए प्रेरित नहीं कर रहा है तो यह कैसी हो गई, यह साधरन के लिए हो गई तो दूसरे वाक्य में हम देखते हैं कि मा बच्चे को दूपलाती है अर्थात जैसा कि हमने पढ़ाता कि प्रथम प्रेणार्त करिया के अंतरगत करता स्वयम कार्य करके दूसरों को कार्य करने की प्रेणा देदा है तो इस वाकिय में हम देखते हैं, कि मा स्वयम दूद पिलाने का कारता करके, बच्चे को दूद पीने के लिए प्रेरित कर रही है। तो यह कैसी क्रिया हो गई प्रतम प्रेहनार टक रिया क्योंकि इसकी अंतरगत करता स्वयम कारेव करने की प्रेहना दे रहा है। अधात मा स्वयम दूद पिलाने का कारे करके बच्चे को दूद पीने की क्या दे रही है प्रेणना दे रही है आता यह हो गई प्रधम प्रेणार्था क्रिया वही दूसरे वाक्य में हम देखते हैं मा नीतु से बच्चे को दूद पिलवाती है और यह कौन सी हो गई दित्य प्रेनार्था क्रिया क्योंकि हमने पढ़ाता कि जिन क्रियाओं में करता स्वयम संब्लित ना हो करके दूसरों को कारे करने की प्रेना देता है उन्हें हम दिद्ये प्रेनार्था क्रिया कहते हैं तो इस वाके में हम देखते हैं कि मा नीटू से बच्चे को दूद पिलवा रही है अर्थात मा यह कार्य स्वयम ना करके नीटू से करवा रही है तो यह कैसी हो गई तो इस प्रकार से हम ने देखा कि साध्रहन क्रिया के अंतरगर्थ तो करता स्वयम अपना कार्य करता है कर्दा स्व्यम कार्यकर्ण को खार्य करने के प्रेनन देता है तरहंहां दित्विय प्रेहर्णार्था करियाओं के अंत्रगढ करदा स्व्यम कार्य में kamera करने के दूसरों ओ 쿠 अम पढ़ेंगे प्रेहर नार्था क्रियाओं के रूरे जैसे कि मूल क्रिया प्रथम प्रेणार्था क्रिया और दिद्य प्रेणार्था क्रिया तो देखा मूल क्रिया क्या है दोड़ना अब इसकी प्रथम प्रेणार्था क्रिया कैसे बनेगी मैंने आपको पताया था कि प्रथम प्रेणार्था क्रिया के अंतरगत आना प्रत्य ल देखना देखना मूल क्रिया है इसके अंद में हम आना प्रत्वानं दिखाना वाना प्रत्वाना तो इस प्रकार से हम मूल किरियाओं के अंत में आना प्रत्य लगा करके प्रथम प्रेणार्तक्रिया का निर्मान कर सकते हैं तथा मूल किरियाओं के अंत में वाना प्रत्य लगा करके हम्तित्य प्रेणार्तक्रियाओं का निर्मान कर सकते हैं तो इस प्रकार से आज हमने अपने इस वीडियो के अंतरकर जाना कि प्रेणार्थक क्रिया किसे कहते हैं जिस क्रिया को करता स्वयम ना करके दूसरों को करने के लिए प्रेणित करता है उसे हम कहते हैं प्रेणार्थक क्रिया तता इसके दो वेद होते हैं प्रथम प्रेनार्थक्रिया और दित्य प्रेनार्थक्रिया प्रथम प्रेनार्थक्रिया वहक्रिया होती है जिन क्रियाओं में करता स्वयम कारे करके दूसरों को कारे करने की प्रेना देता है उसे हम प्रथम प्रेनार्थक्रिया कहते हैं तदा दित्य प्रेनार्थक्रिया वह क्रिया होती है जिन क्रियाओं में करता स्वयम संबलितना हो करके दूसरों को कारे करने की प्रिणा देता है उन्हें हम दित्विय प्रिणार्थ क्रियाओं को निर्मान मूल क्रिया के अंध में आना प्रत्य जोड़ करके करते हैं जबकि दित्विय प्रिणार्थ अब हम करेंगे कुछ प्रशनों का अभ्यान जिसे आज आपने इस वीडियो के अंतरगर जो भी कुछ सीखा है या जो भी कुछ पढ़ा है आप उन प्रशनों का अभ्यास करके अपना मुल्यांकन पर सकें यानि आप जान सकें कि आज आपने कितना सीखा है पहला प्रश्न है मा ने मोहन से चिट्धी लिखवाई उप्रुक्त वाक्य में रेखांकित करिया का उचित भेग बताईए सामान ने करिया दिद्विय प्रेड़नार्था करिया प्रथम प्रेड़नार्था करिया या फिर मुख्य करिया इसका सही उत्तर है दित्य प्रेणार्था किरिया अगला प्रश्ण है माराधा को आम खिलाती है उप्रूप्त वाक्या में रेखांकित किरिया का उच्छित बेद बताईए इसका सही उत्तर है प्रथम प्रिनार्त किरिया लब प्रश्न है जिस किरिया को करता स्वयम ना करके दूसरों को करने के लिए प्रेरित करता है उसे रित्तिस्तान कहते है सामान्य किरिया, प्रिनार्त किरिया, साहयक किरिया या फिर मुख्य किरिया इसका सही उत्तर है प्रेणार्थक क्रिया अगला प्रश्ण है पिलवाना क्रिया का भेद बताईए सामाने क्रिया है, नामधातु क्रिया है, सैयुग्न क्रिया है या फिर प्रेणार्थक क्रिया इसका सही उत्तर है प्रेणार्थक क्रिया अब आईए बिलोम शब्द के विशे में पढ़ाते हैं कि बिलोम शब्द किसे कहते हैं किसी सब्द का उल्टा आर्थ बताने वाले शब्द को विपरीत आर्थक या बिलोम शब्द कहते हैं जैसे सुख का उल्टा दुख, हार का जीत, भारी का हलका, पहला का अंतिम, उचित का अनुचित, सफल का सफल, आदी, ये सब एक दूसरी का उल्टा अर्थ बताते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? बिलोम शब्द कहते हैं, यानि विप्रीत अर्थ बताने वाले को बिलोम कहते हैं, बिलोम शब्द, आप देखी, यहाँ पर कुछ बिलोम शब्द दिये हुए हैं, चित्र दिये हुए हैं, जैसे छोटा का उल्टा क्या होगा? बड़ा, हाथी बड़ा है, चुगा छोटा है, अगला क्या है बच्चों सोना सोना का उल्टा क्या होगा जागना सर्दी का उल्टा गर्मी सर्दी का उल्टा गर्मी और आगे कम का अधिक कम का क्या होगा उल्टा बच्चों अधिक सुभे का साम सुभे का क्या होगा उल्टा साम तो बच्चों ये तो मैंने आपको चित्रो के माध्यम से बिलोमशब्द समझाए थे अब यहां पर बिलोमशब्दों की लिस्ट दी हुई है आए इसको पढ़ते और समझते हैं अच्छा का क्या होगा बुरा दिन का रात मीठा का खट्टा आगे का पीछे सुख का दुख जीत का हार अंदर का बाहर प्रिश्ण उत्तर आना जाना अमृत विश्ण अपना पराया धनी निर्धन गरम ठंडा आगे पीछे उपर नीचे सुख साम काला सफेद राजा राजा रंक अमीर गरीब हसना रोना सोना जागना कम अधिक काला गोरा जलना गुचना खुशी ना खुशी दंड उरुश्कार विश्वास अविश्वास तो बच्चों ये तो हो गये बिलोम शब्थ हाँ पाये लोकोक्तियों के विशे में पढ़ते हैं बच्चों लोकोक्तिया, लोगों में प्रचलित कहावतें लोकोक्तिया कहलाती है। एक प्रकार से लोकोक्तिया लोगों के अनुभवों का निचोड होती है। भाशा में प्रायहा अपनी बात को सपष्ट करने तथा उपदेश देने के लिए इनका प्रियोग होता है। लोकोक्तियां पूर्ण वाक्य होती है और इनका भी मुहावरों की तरह विशेश अर्थ होता है जैसे पहला जल में रहकर मगर से पैर इसके अधेन रहना उसी से दुश्मनी मोल लेना दूसरा हाथी के दाथ खाने के और दिखाने के और कहना कुछ करना कुछ अतहा हम कह सकते हैं लोगों में प्रचलित अनुभाव द्वारा प्राप्त बूपती, लोकोक्ति कहलाती है कुछ लोकोक्तियों के अर्थ और उनके वाक्य प्रयोक देखिए पहला उल्टा चोर को द्वाल को डाटे अर्थ अपनी गर्दी ना मान कर गर्दी निकालने वाले को ही दोशी थ पूछने पर जगणा करने लगी ये तो वही बात हुई उल्टा चोर को द्वाल को डांते तूसरा खोदा पहाण निकले चुहिया अर्थ अत्यतिक परिश्रम करने पर भी थोड़ा लाब होना वाक्य उसने लोहे के व्यापार में लाखों रुपए लगा दिये मुनाफ़ा देखा तो कुल दस हजार सच है खोदा पहाण निकले चुहिया तीसरा घर का भेदी लंका ठाए अर्थ आपस की फूट से हानी होती है वाक्य भाईयों के आपसी जगडे के कारण जोटा भाई दुश्मनों से जामिला और बड़वारा करा लिया यह तो वही बात हुई घर लाठी उसकी भेश अर्थ शक्तिशाली की ही चीत होती है वाक्य सब जानते थे कि घरी राशी की थी पर विवान के पिता पुलिस में है इसलिए कोई उसको पकड़वाना सका सची है जिसकी लाठी उसकी भेश पाच्वा काला अक्षर भेश बराबर अर्थ बिल्कुल वाक्य, सुखिया ने दादी से संपत्ती के कागजों पर अंगुठा लगवा लिया, क्योंकि दादी के लिए तो काला अक्षर भैंस बराबर है छठा, खर्बूजे को देखकर खर्बूजा रंग बदलता है अर्थ, संगती का असर अवश्य होता है वाक्य, विने को छात्रा वास में भरती हुए एक महिना ही हुआ है पर देखो, उसकी चाल धाल ही बदल गई है सच है, खर्बूजे को देखकर खर्बूजा रंग बदलता है साथवा, राई का पहाड बनाना अर्थ, बात को बहुत बढ़ा चड़ा कर कहना वाक्य, अरे भाई, जरा सी तो बात थी, तुम क्यों राई का पहाड बना रहे हो आठवा, दूर के ढोल सुहावने अर्थ, दूर से हर वस्तु अच्छी मालूम होती है वाक्य, आप महानगरिय जीवन की प्रशंसा करते हैं पर आपको पता नहीं है कि वहाँ जीना कितना दूभर होता है क्योंकि दूर के ढोल ही सुहावने लगते हैं नवा, एक हाथ से ताली नहीं बचती अर्थ, जगड़ा एक तरफ से नहीं होता वाक्य, ऐसा नहीं हो सकता कि सारा दोश निर्मला काही हो तुमने भी ज़रूर कुछ कहा होगा क्योंकि एक हाथ से ताली नहीं बचती तसवा, मुँ मेराम बगल में छुरी अर्थ, देखने में सज्जन हिर्दै से कप्टी वाक्य, इसके माथे पर तिलक और कंट की माला देखकर भक्त समझने की भूल न करना इसके मुँ मेराम बगल में छुरी है कुछ प्रमुख लोकोक्तियां और उनके अर्थ इस प्रकार है पहला, एक और एक क्या रहा एक तामे शक्ती होना दूसरा, घर की मुर्गी दाल बराबर घर की वस्तू की कदर नहीं होती तीसरा, चूर की दाल ही में तिनका दोशी व्यक्ती का अपने दोश के कारण स्वयंग डरना चौथा, जैसी करनी वैसी भरनी कारे के हिसाब से फल मिलना पाँचवा, हाथ कंगन को आर्सी गया प्रत्यक्ष को प्रमार की जरूरत नहीं होती छठा, सिर मुंडाते ही ओले पड़ना कारे शुरू करते ही विखन पड़ना साथवा, पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती सभी लोग एक समान नहीं होते आठवा, नाच न जाने आंगन तेड़ा खुद काम ना आने पर साधन में कमे निकालना नवा, दूद का दूद पानी का पानी करना, नियाय करना दसवा, अंधों में काना राजा मूर्खों में थोड़ा पढ़ा लिखा भी आदर का पात्र होता है ग्यारवा, अदजल गगरी छलकत जाए कम योकिता वाले व्यक्ती का योकि होने का दिखावा करना बारवा, आम क्याम, गुटलियों के दाम, दुहरा लाब तेरवा, आफ़त बोल लेना, स्वयम मुसीबत बुलाना चौदवा, उची दुकान फिर के पकवान दिखावा अधिक किंतु वास्तवित ना कम वंद्रवा, एक अनार सौ बिमार एक वस्तो के अनेट जहने वाले लोकोक्ति और मुहावरे में अंतर लोकोक्तियों के प्रियोक से भाशा सुन्दर वर रोचक बन जाती है यह अपने आप में पूरा अर्थ रखती है इसलिए इनका वाक्य प्रियोक करने की आवशक्ता नहीं होती प्रियोग के दृष्टी से ये अपना स्वतंत्र अस्तित्वर रखती है जबकि मुहावरों के लिए वाक्य प्रियोग जरूरी होता है बिना वाक्य प्रियोग के ये अपना अर्थ व्यत्ति नहीं कर पाती अपनी बात को प्रभावशा लिठंक से कहने तथा उपदेश देने के लिए भाशा में लोकोप्तियों का प्रियोग किया जाता है ये पूर्ण वाक्य होती है और इनका विशेश आर्थ होता है अब आईए देखते हैं आज की एक्टिबिटी में आपके लिए क्या है एक्टिबिटी में एक्सरसाइज टू दी गई क्रियाओं से प्रथम प्रेन आर्थक और दुत्य प्रेन आर्थक क्रियाओं की रचना करो तो बच्चों ये बर्क अच्छे से कंप्लीट करो अब आईए देखते हैं आज के क्लास वर्क में आपके लिए क्या है क्लास वर्क में है निम लिखित बाक्यों में क्रिया छाटी है अब देखे क्रिया शब्द ढूणने हैं आपको इन बाक्यों में जो दिये गए हैं बाके कौन से हैं बच्चों? मा ने खाना बनाया राधा पत्र लिखती है रमेश कपड़े धो रहा है पिता जी ने पुश्तक लिखी मोहन स्कूल जाता है इसमें आपको क्रिया पद ढूणना है कि क्रिया खान कौन सी है अब आईए देखते हैं आज के होमबर्क में आपके लिए क्या है? होमबर्क में जो वीडियो में मैंने आपको पढ़ाया है समझाया है झाले बाल